हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी शाम आठ बजे जो है बेहतरीन प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं, जो कि b.ed entrance exam और यूपी लेखपाल एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भी अगर आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी करते हैं जहां पर हिंदी और जीके पूछी जाती है, वहां पर ये सेशंस आपके काफी ज्यादा जो है इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। तो आज का जो ये सेशन है वो जीके के बेहतरीन क्वेश्चन हैं, जो आपके चालीस क्वेश्चन बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं, उन सारे क्वेश्चन का जो है पूरा एक कलेक्शन है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को देखिए, pdf भी आप सभी लोगों को मिल जाएगी। pdf के लिए आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram group दिया गया है, आपको वहां पर जाकर telegram group को ज्वाइन करना होगा और जैसे ये वीडियो खत्म हो जाएगी उसके दस मिनट के बाद में वहां पर आपको pdf इसकी मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्या है अपडेट इसकी। तो सबसे पहले यहां पर आप देख लीजिए, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है कि भारत में करेंसी नोट जारी करता है वित्त मंत्रालय, वित्त सचिव, भारतीय स्टेट बैंक या भारतीय रिजर्व बैंक। बताइए क्वेश्चन नंबर पहले का आंसर बताइए सभी लोग। बहुत बढ़िया, जल्दी जल्दी टाइप करें, बिल्कुल लापरवाही नहीं होनी चाहिए यहां पर, टाइप तुरंत करते रहें। और कॉपी पेन अगर आपके साथ है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अगर मैं आपको कोई एक्स्ट्रा फैक्ट बताऊं तो आप लोग उसको भी जरूर याद रखिए। चलिए बहुत बढ़िया, चलिए तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक। ठीक है, भारत में जो करेंसी नोट होता है वो भारतीय रिजर्व बैंक जो है उसको जारी करता है। क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। चलिए अब आ जाते हैं आगे की तरफ। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, इसरो किसका संक्षिप्त रूप है? बताइए, इसरो का फुल फॉर्म बताइए। इसरो। चलिए तो अगर हम आपको बता दें इसरो के बारे में तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि दूसरे का आंसर नंबर जो है बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। अगर हम बात करें इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ उनहत्तर में, और आप इसका हेडक्वार्टर भी कॉपी में लिख लीजिए, बेंगलोर जो है इसका हेडक्वार्टर है, बेंगलुरु जो है इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी और बेंगलुरु जो है इसका हेडक्वार्टर है। बिल्कुल। चलिए चलिए अगर ये पूछा जाए कि इसके संस्थापक कौन थे, आ, इसके फाउंडर कौन थे, तो विक्रम साराभाई आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन, बिल्कुल हेडक्वार्टर वगैरह जरूर याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। मनुष्य किसके द्वारा जीवमंडल में पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रख सकता है? वनोन्मूलन, संवर्धित पौधों की नई किस्में और पालतू पशु की नई नस्लें विकसित करना, कीटनाशी और पीड़कनाशी का प्रयोग, जीवों के सापेक्ष संख्या के सूक्ष्म संतुलन को समझना।
बताइए। क्वेश्चन नंबर तीन, मनुष्य किसके द्वारा जीवमंडल में पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रख सकता है? तो क्वेश्चन नंबर तीन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। जीवों के सापेक्ष संख्या के, भाई अगर आप कीटनाशी और पीड़कनाशी का प्रयोग करेंगे तो भाई बिल्कुल ये तो नुकसानदायक होता है। अगर आप नई किस्में बनाएंगे, पालतू पशु की नई किस्म करेंगे तो जाहिर सी बात है आप प्रकृति से छेड़छाड़ करेंगे, ठीक है। वनोन्मूलन जो कि बिल्कुल गलत है, तो इसका राइट आंसर जो है डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार पर जाते हैं और ये question most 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 important है। क्वेश्चन नंबर चार अनगिनत बार क्वेश्चन एग्जामों में रिपीट हुआ है कि धूम कोहरा किसके संयोजन से बनता है। क्वेश्चन नंबर चार, धूम कोहरा किसके संयोजन से बनता है? चलिए, तो क्वेश्चन नंबर जो चार है इसका right answer option number D बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। धुआं और कोहरा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, इसी से बनता है और ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर पांच पे आ जाइए। टीका वैक्सीनेशन का आविष्कार किसने किया? बहुत इंपॉर्टेंट है, बताइए बताइए। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का आंसर बताइए बताइए। चलिए, तो अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पांच का, तो क्वेश्चन नंबर पांच का जो राइट आंसर हो जाएगा वो एडवर्ड जेनर हो जाएगा, ठीक है। इन्होंने ही टीके का जो है आविष्कार किया था, बिल्कुल बहुत बढ़िया। चलिए, वहीं पर अगर हम अलेक्जेंडर फ्लेमिंग की बात करते हैं तो इन्होंने पेनिसिलिन की खोज की जो है खोज की थी, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, कांच के निर्माण के लिए प्रयुक्त कच्ची सामग्रियां क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बताइए। पीडीएफ के लिए आप सभी लोगों को telegram group ज्वाइन करना होगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। तो जो भी छात्र नए जुड़ रहे हैं वो पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें। पीडीएफ के लिए वीडियो देखने के बाद आपको telegram group पर जाना होगा। जैसे ही वीडियो खत्म होगी उसके दस मिनट के बाद आप सभी लोगों को पीडीएफ वहां पर मिल जाएगी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, कांच के निर्माण के लिए प्रयुक्त कच्ची सामग्रियां। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो है राइट आंसर डी हो जाएगा, यानी कि बालू, सल्फर और सोडा जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन, हमारे भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्य हैं? हमारे भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्य हैं? चलिए बहुत बढ़िया। तो अगर हम आपको बता दें तो पहले जो हमारे मूल कर्तव्य थे हमारे संविधान में वो दस थे, लेकिन छियासीवें संविधान संशोधन 2002 में इसमें एक जो है इनमें संशोधन किया गया और एक मूल कर्तव्य को और जोड़ दिया गया, जिसमें से यह कहा गया कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चे जो है शिक्षा को अवसर प्रदान किया जाए, ठीक है। तो पहले 10 थे, लेकिन 2002 के बाद छियासीवें संविधान संशोधन के बाद में 11 हो गए। अगर आप सभी लोगों को पता है तो आप जरूर लिखें कि मूल मूल कर्तव्य जो है किस समिति के सिफारिश पर जोड़ा गया।
चलिए तो मैं इसको आपको बता देता हूं थोड़ा सा। अगर आपके एग्जाम में आ जाए कि मूल कर्तव्य, एक तो सबसे पहले हम बता दें कि मूल कर्तव्य किस देश से लिया गया है, तो रूस के संविधान से जो है लिया गया है। दूसरी चीज अगर हम आपको बता दें कि मूल कर्तव्य किसकी कमेटी की सिफारिश पर बना था, तो स्वर्ण सिंह समिति, याद रखिएगा स्वर्ण सिंह समिति की जो है सिफारिश पर इसको बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में इसको जो है जोड़ा गया था, ठीक है। चलिए, और इसमें कितनी संख्या है इसकी, तो 11 है। क्वेश्चन नंबर 8, लोहे की रेलों में टूटे हुए टुकड़े और मशीन के भागों की वेल्डिंग में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? आप लोग देखते हैं ना जो वेल्डिंग मशीन होती है, आप लोगों ने कभी लोहे का वेल्डिंग करवाया होगा, तो उसमें किसका प्रयोग किया जाता है? Aluminium sulphate, solder, aluminium powder या इनमें से कोई नहीं। बहुत बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है। वेल्डिंग में किसका प्रयोग किया जाता है? चलिए बताइए। क्वेश्चन नंबर 8, और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, यानी सोल्डर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 9, वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा किससे मापी जाती है? आर्द्रता के रूप में, बिंदुकों के रूप में, धूम कोहरा के रूप में या ये सभी? क्वेश्चन नंबर 9, वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा किससे मापी जाती है? चलिए तो क्वेश्चन नंबर जो है ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और अगर हम बात करें आर्द्रता मापने के लिए हम किस जो है यंत्र का प्रयोग करते हैं, तो हाइग्रोमीटर, याद रखिएगा ये भी कई बार पूछा जाता है कि आर्द्रता को मापने के लिए हम किस यंत्र का प्रयोग करते हैं, तो आपका आंसर होगा हाइग्रोमीटर। चलिए क्वेश्चन नंबर 10, बायोगैस बनाने के लिए सामान्यतः प्रयुक्त द्रव्य कौन सा है? पशुओं का अपशिष्ट, सस्य अवशेष, जलीय पादप या वन अवशेष। क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर दीजिए, बायोगैस। चलिए तो क्वेश्चन नंबर अगर हम 10 की बात करते हैं, इसको हम थोड़ा सा ऊपर करते हैं। अगर हम क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं, बायोगैस बनाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो पशुओं पशुओं का जो अपशिष्ट होता है, मलमूत्र जो होता है, उसी से हम लोग जो है बायोगैस बनाते हैं। और अगर ये पूछा जाए बायोगैस में होता क्या है, तो इसमें जो है मिक्सचर होता है मीथेन का, कार्बन डाइऑक्साइड का और हाइड्रोजन सल्फाइड का, ठीक है। इसमें मीथेन की मात्रा सबसे ज्यादा होती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 11, हमारे संविधान की प्रस्तावना में कोई उल्लेख नहीं है। चलिए संविधान की प्रस्तावना, चलिए बताइए।
चलिए क्वेश्चन नंबर अगर हम 11 की बात करते हैं तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, यानी कि वयस्क मताधिकार का जो है उल्लेख हमारे इसमें नहीं दिया गया है। ठीक है, अगर हम प्रस्तावना की बात करें तो 1976 यानी जो बयालीसवां संविधान संशोधन था उसमें अपने प्रस्तावना में तीन चीजें नहीं जोड़ी गई थी, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। अगर हम बात करते हैं संविधान की प्रस्तावना ली किस देश से गई थी, तो अगर हम इसकी बात करते हैं संविधान सॉरी प्रस्तावना के विचार का, तो ये आपका लिया गया था अमेरिका से। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर 12, भारतीय संसद का जनता द्वारा निर्वाचित सदन निम्नलिखित में से कौन सा है? भारतीय संसद का जनता द्वारा निर्वाचित सदन निम्नलिखित में से कौन सा है? राज्यसभा है, लोकसभा है, लोकसभा भी है और राज्यसभा भी है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 12, बहुत बढ़िया। थोड़ा दोस्तों को भी शेयर कर दिया करिए ताकि सभी लोग जो है जुड़ जाएं। जो भी आपने स्टडी ग्रुप वगैरह बनाया है सभी लोग आ जाओ, बेहतरीन प्रैक्टिस यहां पर हो रही है आपकी, साथ में एक्सप्लेनेशन भी मिल रही है। तो क्वेश्चन नंबर 12 का राइट आंसर बी हो जाएगा। देखो जनता द्वारा निर्वाचित का मतलब होता है जिस भी चुनाव में हम लोग वोट करते हैं, यानी प्रत्यक्ष मतदान जहां पर होता है। आप सभी को पता है लोकसभा का चुनाव वही होता है जहां पर आप लोग सांसद लोगों को चुनते हैं। जैसे लोकसभा के चुनाव में मोदी जी को जो है आप लोगों ने सेलेक्ट किया तो कहीं ना कहीं आप लोगों ने उसमें वोट डाला। लेकिन जब राज्यसभा का चुनाव होता है तो आम जनता इसमें जो है वोट नहीं डालती, यानी कि हम लोग वोट नहीं डालते हैं, यानी कि यहां पर हम लोग इस निर्वाचन में भाग नहीं लेते हैं। ठीक है, तो राज्यसभा नहीं हो सकता, लोकसभा बिल्कुल करेक्ट होगा। अगर हम आर्टिकल की बात करते हैं तो लोकसभा हमारा इक्यासी नंबर आर्टिकल में है और राज्यसभा हमारी जो है 80 नंबर आर्टिकल में है। राज्यसभा में मैक्सिमम जो है 250 जो है सदस्य हो सकते हैं, वहीं लोकसभा में मैक्सिमम जो है पांच सौ बावन सदस्य हो सकते हैं। क्लियर है यहां तक? चलिए क्वेश्चन नंबर 13, संविधान का कौन सा भाग राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों से संबंधित है? भाग 3, भाग 4, भाग 1 या भाग 2? बताइए। बिल्कुल सभी लोग आंसर टाइप करेंगे। बहुत बढ़िया। अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 3 का, तो इस सॉरी 13 का, तो इसका राइट आंसर जो है आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 13 का बी, यानी भाग 4 में राज्य के नीति निर्देशक तत्व शामिल किए गए हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि राज्य का नीति निर्देशक तत्व किस देश के संविधान से लिया गया है, तो आपका आंसर जो है आयरलैंड हो जाएगा। वहीं पर हम भाग 3 की बात करें तो यह आपका मौलिक अधिकार से संबंधित है, मौलिक अधिकार जो कि अमेरिका से लिया गया था। भाग 1 की बात करें तो यह संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र से संबंधित है। वहीं पर हम भाग 2 की बात करें तो यह नागरिकता से संबंधित है जो कि ब्रिटेन से लिया गया है। क्लियर है यहां तक? चलिए, मजा आ रहा है तो प्लीज लाइक कर दीजिए यार, ये गलत बात है, देखने वाले यार इतने सारे लोग होते हो, लाइक तो करते ही नहीं यार, प्लीज लाइक कर दीजिए आप लोग। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14, गांधी जी किसकी रचनाओं से प्रभावित थे? Karl Marx, Thomas Hobbes, Charles Darwin या लियो टॉलस्टॉय? गांधी जी किसकी रचनाओं से प्रभावित थे? चलिए बहुत बढ़िया, चलिए, तो क्वेश्चन नंबर 14 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, Leo Tolstoy बिल्कुल इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 15 पर आ जाते हैं। लोकतांत्रिक समाजवाद की विधियां हैं क्रांति, आम हड़ताल, तोड़फोड़, समझाना और प्रचार करना। क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर बताइए। चलिए, तो लोकतांत्रिक समाजवाद की विधियां क्या हैं? तो बिल्कुल राइट आंसर जो है डी हो जाएगा, समझाना और प्रचार करना। क्वेश्चन नंबर 16 पर आते हैं, जहां पर एक्सप्लेन करना है वहीं करेंगे। असम राज्य में काम कर रही तेल परिष्करणियों रिफाइनरों की संख्या कितनी है? क्वेश्चन नंबर 16 बताइए, जल्दी जल्दी आंसर टाइप करिए सभी लोग। असम राज्य में काम कर रही कितनी तेल रिफाइनरियां हैं बताइए। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 का जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल वो आपका डी हो जाएगा, यानी कि चार जो है रिफाइनरियां हैं। क्लियर, करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 17, वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? वित्त मंत्री, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष या राष्ट्रपति? बताइए क्वेश्चन नंबर 17। चलिए, तो इसका राइट आंसर जो है आपका राष्ट्रपति जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। राष्ट्रपति जो है वित्त आयोग में एक सदस्य और एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्यों को नियुक्ति करता है, जिससे आपका वित्त आयोग जो है बनकर जो है तैयार होता है। अगर वहीं पर यह पूछ लिया जाए कि सबसे पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे, ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए सबसे पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे, तो हम आपको बता दें कि प्रथम जो वित्त आयोग थी इसकी स्थापना 1951 में की गई थी और इसके जो अध्यक्ष थे वो थे केसी नियोगी। ठीक है, कौन थे? केसी नियोगी थे। चलिए क्वेश्चन नंबर 18, अन्नपूर्णा योजना किस वर्ष कार्यान्वित की गई थी? अन्नपूर्णा योजना किस वर्ष कार्यान्वित की गई थी बताइए। अन्नपूर्णा योजना किस वर्ष कार्यान्वित की गई थी? बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 18 और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 2000। 1 अप्रैल 2000 को जो है अन्नपूर्णा योजना की शुरुआत की गई थी। क्वेश्चन नंबर 19, किसी देश के अनुकूल व्यापार शेष का आशय है? अनुकूल व्यापार शेष का आशय है निर्यात की अपेक्षा आयात अधिक है, आयात की अपेक्षा निर्यात अधिक है, आयात और निर्यात बराबर हैं, आयात बढ़ रहा है और निर्यात कम हो रहा है। बताइए क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर बताइए।
चलिए तो अगर हम क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें तो आयात की अपेक्षा निर्यात अधिक होने पर जो व्यापार शेष होता है वो आपका क्या है, अनुकूल माना जाता है। करेक्ट है यहां तक। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग नेक्स्ट पर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 20, मुख्य आयरन और स्टील उद्योग किस पठार में स्थित है? मुख्य आयरन और स्टील उद्योग किस पठार में स्थित है? दक्कन में, मालवा में, तेलंगाना में या छोटा नागपुर? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मुख्य आयरन और स्टील उद्योग किस पठार में स्थित है? चलिए तो क्वेश्चन नंबर अगर हम 20 की बात करते हैं तो इसका राइट आंसर जो है छोटा नागपुर हो जाएगा। छोटा नागपुर पठार में मुख्य आयरन और स्टील उद्योग जो है स्थित है। क्वेश्चन नंबर 21 पर आइए, घास का सबसे ऊंचा और सबसे मोटा प्रकार क्या है? घास का सबसे ऊंचा और सबसे मोटा प्रकार, एल्फाल्फा, चारा, बांस या लाइकेन? बताइए। घास का सबसे ऊंचा और सबसे मोटा प्रकार है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 21 ये इजी रहा होगा क्योंकि आपके आसपास पाया भी जाता है, बांस जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से किस नदी का स्रोत भारत से बाहर है? क्वेश्चन नंबर 22 बताइए। चलिए बहुत बढ़िया। चलिए तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ए हो जाएगा, ब्रह्मपुत्र जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगर हम बात करें ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम कहां पर होता है तो यह जो है मानपुर, सॉरी मानसरोवर झील जो है आपका बिल्कुल तिब्बत के एक पुरंग जिला है, याद रखिएगा एक पुरंग जिला है तिब्बत में। ठीक है, और वहीं से एक मानसरोवर झील से जो है इसका युगदम जो है आपका उद्गम होता है। चलिए, जहां पर इसको सांगपो नदी के भी नाम से जाना जाता है। और अगर हम बात करें इसमें बहुत सारी चीजें हैं कि अगर आपका ब्रह्मपुत्र है और आपकी गंगा नदी जब ये मिलती हैं तो एक मेघना डेल्टा, मेघना डेल्टा जो है निर्माण करती हैं। चलिए ठीक है, चलिए, और जो आपका है ब्रह्मपुत्र और गंगा के निर्माण जब एक साथ मिलती हैं तो सुंदरबन डेल्टा का भी निर्माण होता है। और जहां पर आपके ब्रह्मपुत्र और गंगा ये दोनों आपस में जहां पर मिलती हैं वहां पर मेघना, उसकी संयुक्त धारा को हम मेघना कहते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 23 स्क्रीन पर आ चुका है कि माजुली संसार की सबसे बड़ी नदी द्वीप है, किस राज्य में स्थित है? बताइए।
बहुत बढ़िया। चलिए तो अगर हम 23 की बात करते हैं तो 23 का जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल वो आपका बी हो जाएगा। असम में जो है आपका माजुली है, जो कि संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 24, मरुस्थली भवन को रोका जा सकता है अवनालिकाओं को प्लग करके, अतिचारण को रोक करके, समोच्च रेखीय जुताई द्वारा, रक्षक मेखलाएं बनाकर। 24 बताइए, मरुस्थली भवन को रोका जा सकता है। ठीक है, तो जैसे आप लोग क्या करते हैं कि आप लोग जो अंधाधुंध पेड़ों की कटाई कर रहे हैं उसी तरीके से जो है यहां पर चीजें हो रही हैं। तो इसमें चार ऑप्शन दिएंगे जिसका सबसे राइट आंसर हो जाएगा अतिचारण को रोककर। ठीक है, ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25, देवी माता की पूजा संबंधित थी आर्य सभ्यता के द्वारा, भूमध्य सागरीय सभ्यता के साथ, सिंधु घाटी सभ्यता के साथ, उत्तर वैदिक सभ्यता के साथ। 25 बिल्कुल बताइए, जो मातृ देवी पूजा की हम बात करते हैं और आपको हम बता दें कि जो सिंधु घाटी सभ्यता इसका राइट आंसर हो जाएगा। और सिंधु घाटी सभ्यता में जो वहां पर परिवार होते थे वो मातृ सत्तात्मक होते थे, यानी वहां पर महिलाएं काम करती थी। उसके बाद में जब वैदिक सभ्यता आई तो वहां पर जो है पुरुष सत्तात्मक होने लगा और वहां पर पुरुष जो है काम करने लगे। लेकिन जो मातृ देवी की हम बात करते हैं वहां पर महिलाओं को ज्यादा सम्मान था और महिलाएं जो है ज्यादा काम करती थी। सिंधु घाटी सभ्यता बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी पर आ जाइए, बंद गोभी का खाद्य अंश क्या होता है? फल, संघनित पुष्प, कायिक कलिका या पुष्प समूह। 26 बहुत भैया अगर समझ में आ रहा है, वीडियो जबरदस्त लग रही है यार, तो एक लाइक में कुछ नहीं जाता है, तुरंत आप लाइक कर दीजिए। ठीक है यार, तुरंत आइए लाइक करिए, मोटिवेशन मिलती है। कौन से पैसे लग रहे हैं यार, जल्दी से लाइक कर दीजिए। 26, तो 26 का जो राइट आंसर होगा वो सी हो जाएगा, कायिक कलिका इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जो हम भाग खाते हैं बंद गोभी का उसको हम कायिक कलिका कहते हैं। ठीक है, चलिए 27, निम्नलिखित में से कौन से प्रक्रम अंधकार के समय पादपों के साथ संबंध होते हैं? प्रकाश संश्लेषण और श्वसन, श्वसन और वाष्पोत्सर्जन, वाष्पोत्सर्जन और चालन, चालन और श्वसन। 27, चाहे आप b.ed entrance exam की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप यूपी लेखपाल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन है। डेली शाम को 8 बजे आपको जुड़ जाना है, किसी से कुछ भी नहीं पूछना है। आपको यहां पर फ्री क्लासेस, फ्री पीडीएफ सब कुछ आपको मिल जाएगी। पीडीएफ के लिए आप सभी लोगों को telegram group ज्वाइन करना होगा। क्लास खत्म होने के 10 मिनट के बाद आपको पीडीएफ मिल जाएगी। कंफर्म है? चलिए 27 के अगर राइट आंसर की हम बात करते हैं तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, प्रक्रम जो है वो अंधकार के समय पादपों के साथ संबंध होते हैं, चालन और श्वसन। चलिए क्वेश्चन नंबर 28, एमआरआई मशीन में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? एमआरआई आपने नाम सुना होगा, लोग कहते हैं पूरे बॉडी का एमआरआई करवा लीजिए, तो वहां पर किस प्रकार की तरंग का प्रयोग किया जाता है बताइए। बहुत बढ़िया, एमआरआई मशीन में कौन सी तरंग का प्रयोग किया जाता है?
चलिए तो क्वेश्चन नंबर जो 28 हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी चुंबकीय तरंग। क्लियर है? चलिए, एक्स किरण का प्रयोग एक्सरे में किया जाता है जब आपकी कोई हड्डी वगैरह टूट जाती है या हड्डियों का जांच करने के लिए किया जाता है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन से प्रक्रम अंधकार के समय पादपों के, अच्छा ये हो गया। चलिए 29 पर आते हैं। अलेक्जेंडर और पोरस ने कौन सी लड़ाई लड़ी थी? लड़ाई लड़ी थी कहां पर? हाइडेस्पेस में, झेलम में, पानीपत में या तराइन में? बताइए। 29 बताइए, सिकंदर और पोरस के बीच लड़ाई कहां लड़ी गई थी? या हम ऐसा कहें कि सिकंदर और पोरस के बीच की लड़ाई किस नदी के बीच लड़ी गई थी? देखो इसमें अगर हम बात करें ना तो यहां पर दो ऑप्शन इसके करेक्ट आ रहे हैं, हाइडेस्पेस भी सही हो जाएगा और झेलम भी सही हो जाएगा, क्योंकि हाइडेस्पेस और झेलम दोनों एक ही चीज हैं। और साथ ही साथ यहां पर झेलम का जो पुराना नाम था वितस्ता था, इसीलिए अगर हम बात करते हैं तो ये जो लड़ाई हुई थी, सबसे पहले मैं इसके ईयर की बात करता हूं, तो ये 326 ईसा पूर्व में जो है युद्ध हुआ था, झेलम नदी के किनारे जो है ये युद्ध हुआ था और झेलम का ही पुराना नाम वितस्ता है, हाइडेस्पेस भी कहा जाता है। तो इसके दो ऑप्शन करेक्ट होंगे आपकी, ये भी सही हो जाएगा, ये भी सही हो जाएगा। तो इसमें दो ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, तो इसके दोनों ऑप्शन सही होंगे। हाइडेस्पेस इसीलिए जो है अलेक्जेंडर और पोरस के बीच की लड़ाई को हाइडेस्पीज का युद्ध भी कहते हैं, इसे हम वितस्ता का युद्ध भी कहते हैं, इसे हम झेलम का युद्ध भी कहते हैं, इसको हम सिकंदर और पोरस के बीच का भी युद्ध कहते हैं। ईयर याद रखिएगा 326 ईसा पूर्व में, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो 29 का नंबर एक ऑप्शन भी सही होगा, हाइडेस्पेस भी, और दूसरा भी सही होगा झेलम भी। क्वेश्चन नंबर 30, हल्दी घाटी की लड़ाई किनके बीच लड़ी गई? ये तो बहुत सिंपल होगा, हल्दी घाटी की लड़ाई। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 30 में हम ज्यादा समय नहीं लेंगे, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल वो आपका अकबर और महाराणा प्रताप हो जाएगा। अगर आपको पता है तो आप जरूर लिखें कि ये लड़ाई कब हुई थी। तो चलो ठीक है, आप जरूर टाइप करें कि इसकी लड़ाई हुई कब थी, ईयर हमको बताइए हल्दी घाटी की लड़ाई कब हुई थी। एक सेकंड में जल्दी टाइप करिए आप लोग, जल्दी जल्दी टाइप करिए आप लोग कि हल्दी घाटी की लड़ाई कब हुई थी। बिल्कुल, तो मैं आपको बता दूं जो हल्दी घाटी की लड़ाई हुई थी वो 1576 ईस्वी में हुई थी। क्लियर है यहां पर? चलिए बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 31, शाहजहां का प्रसिद्ध तख्ते ताउस सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में कौन ले गया था? अफगान आक्रामक अहमद शाह अब्दाली, फारसी आक्रामक नादिर शाह, मंगोल आक्रामक चंगेज खां या British East India Company. 31 बताइए आप लोग।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल जो एक ईरानी शासक था, फारसी शासक था नादिर शाह, जो सत्रह सौ उनतालीस में तख्ते ताउस लेकर गया था, जिसको हम मयूर सिंहासन के नाम से भी जानते हैं। अहमद शाह अब्दाली के को आप सभी लोग बिल्कुल जानते होंगे, पानीपत की तीसरी लड़ाई मराठा और इनके बीच में हुई थी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस, कैमरा के प्रतिबिंब की तीक्ष्णता निम्नलिखित में से कौन तय करता है? द्वारक, उद्भासन का समय, लेंस की फोकस दूरी या कैमरा का आकार। थर्टी टू, बहुत बढ़िया। थर्टी टू का जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अपर्चर जो होता है। तो कैमरे के प्रतिबिंब की जो तीक्ष्णता है वो अपर्चर तय करता है। क्लियर है? आपकी फिजिक्स का क्वेश्चन है, जबरदस्त। Question number thirty three, most important question है ये। स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु? अगर आप किसी भी कंपटीशन के एग्जाम कर, एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो एक बार आप मिश्रण जरूर याद करिएगा, ठीक है, मिश्रण आप जरूर याद कर लीजिएगा। स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु है? थर्टी थ्री, बिल्कुल, तो जो आपका स्टेनलेस स्टील है वो आपकी क्रोमियम, कार्बन और आयरन, इसकी जो है मिश्र धातु है। क्लियर है? चलिए, पत्तों में दिखाई देने वाली सिराएं काम करती हैं प्रकाश संश्लेषण का, वाष्पोत्सर्जन का, भंडारण का या चालन का। जो आपकी सिराएं होती हैं पत्तों में वो किसका काम करती हैं? थर्टी फोर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, बिल्कुल। तो वाष्पोत्सर्जन का जो है ये काम करती हैं, तो थर्टी फोर का राइट आंसर जो है वो बी हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण जो है क्लोरोफिल के द्वारा होता है, जो आपके पत्तों में स्थित होता है, और पत्तों का ही काम जो है भंडारण का होता है, लेकिन जो पत्तों में जो सिराएं होती हैं वो वाष्पोत्सर्जन का काम करती हैं। क्लियर है यहां पर? चलिए थर्टी फाइव पर आ जाते हैं। निम्नलिखित में से बौद्ध साहित्य की पहचान कीजिए, त्रिपिटक, उपनिषद, अंग या अरण्य। बताइए। बहुत बढ़िया, थर्टी फाइव पे आ जाइए सभी लोग। बहुत बढ़िया, तो थर्टी फाइव का जो है ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, त्रिपिटक बिल्कुल करेक्ट होगा इसका, ठीक है। चलिए थर्टी सिक्स पर आइए। पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? बताइए, पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? थर्टी सिक्स, चलिए, तो जो आपका थर्टी सिक्स हो जाएगा इसका right answer option number A हो जाएगा, ब्रेलिंग आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आई बात? ऐ-, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं हर एक प्रैक्टिस सेट में और हर एक को एग्जाम में, मैं बता दूं आपको, किसी भी आप एग्जाम में दो तो आपको तीन से चार प्रश्न बिल्कुल यूनिक दिखते हैं, जो उसके पहले ना तो किसी एग्जाम में पूछे जाते हैं और ना ही उनकी कोई कल्पना करता है। समझ में आ गई बात? ऐसे प्रश्नों को आप जरूर याद रखिए। थर्टी सेवन शायद नहीं है यहां पर, थर्टी सेवन और थर्टी एट शायद नहीं है, कोई बात नहीं, हम थर्टी नाइन पर आ जाते हैं। चलिए, ठंडे देशों में शीतकाल में झेला, झीलें जम जाती हैं नीचे पानी छोड़कर, बताइए।
कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर जो झीलें होती हैं वो जम जाती हैं? और आपको बता दें यहां पर जो नीचे का बात किया गया है तो आपको पता है जो झीलें जमती हैं वो ऊपर से तो जम जाती है लेकिन नीचे जो है वो नहीं जमती हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 39, तो इसका राइट आंसर जो है 4 अंश सेंटीग्रेड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो काफी जो है बेहतरीन क्वेश्चन ये था कि कितने अंश सेंटीग्रेड पर झीलें जम जाती हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर चलिए 39 हो गया, 40 पर आ जाइए। अमीर कोही नामक एक नया विभाग, बिल्कुल 0 अंश सेंटीग्रेड पर तो पानी आपका जो बर्फ बनता है आप लोग फ्रिज व्रिज में डालते हो वहां पर बनता है, लेकिन जब झीलों के जमने की बात होगी तो 4 अंश सेंटीग्रेड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बहुत बढ़िया। अमीर कोही कृषि विभाग नामक एक नया विभाग किस सुल्तान द्वारा शुरू किया गया था? बताइए, बताइए सभी लोग, आंसर जरूर टाइप करें। चलिए तो क्वेश्चन नंबर अगर हम 40 की बात करते हैं तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल वो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मोहम्मद बिन तुगलक आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गई बात? चलिए अब लास्ट क्वेश्चन आज का, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? वैशाली था, नालंदा था, तक्षशिला था, उज्जैन था। कैसा लगा सेशन आप लोग जरूर कमेंट करके बताएंगे। पीडीएफ के लिए आपको telegram group ज्वाइन करना होगा। वीडियो अभी खत्म हो जाएगी, उसके 10 मिनट के बाद आप सभी लोगों को इसकी पीडीएफ जो है telegram group पर दे दी जाएगी। तो telegram group पर जरूर जाएं, वहां से पीडीएफ डाउनलोड करें और एक बार आप फटाक से और रिवीजन कर लें तो ये 40 के 40 प्रश्न आपके दिमाग में बिल्कुल लोड हो जाएंगे। ठीक है, तो मौर्य काल में जो शिक्षा का सर्वाधिक जो है आपका प्रसिद्ध केंद्र था बिल्कुल, तो वो आपका हो जाएगा सी, यानी तक्षशिला जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। करेक्ट है। चलिए तो ये रहे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बार-बार एग्जाम में रिपीट होते हैं। अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे हैं, बढ़िया लगा, तो प्लीज आप वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइएगा। telegram group जाइए, वहां पर आप पीडीएफ डाउनलोड करिए और डेली आपको फ्री और बेहतरीन क्लास करने के लिए आपको चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।